Hello everyone, welcome back. क्या आप मेहंदी लगाते हैं तो आपके बालों में बहुत ज़्यादा ईचिंग की प्रॉब्लम है? तो आप इस तरह से मेहंदी लगाइए कि आपकी ईचिंग की प्रॉब्लम प्लस अगर आपकी मेहंदी से डार्क ब्राउन कलर नहीं आ रहा है तो इस तरह से मेहंदी लगाएंगे तो आपके बालों में डार्क ब्राउन कलर आ जाएगा। आप बिल्कुल डाई लगाना छोड़ देंगे। अगर इस तरह से आप अपने बालों में मेहंदी लगाएंगे जैसा हम बता रहे हैं तो आप बिल्कुल डाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि अक्सर ये होता है ना कि अगर आप डाई एक बार अपने बालों में लगा लीजिए, अगर एक दो बाल भी आपके ग्रे हैं तो डाई लगाते ही वो ज़्यादा से ज़्यादा बाल ग्रे हो जाते हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि नेचुरल चीज़ों से अपने बालों को ब्लैक कीजिए, ना कि डाई के थ्रू। तो आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप मेहंदी को भिंगाइए और किस तरह से अपने बालों पे अप्लाई कीजिए ताकि आपके ग्रे बाल डार्क ब्राउन कलर के हो जाएं। तो चलिए अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फ़िलहाल आज ये हम मेहंदी लगाए हैं, आप कलर भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है। क्योंकि मेरे आगे के बाल काफ़ी ग्रे हो चुके हैं, इस वजह से हमें मेहंदी लगाने की ज़रूरत पड़ती है, तो हम डाई बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते हैं, नेचुरल चीज़ों से ही अपने बालों को कलर करते हैं। तो चलिए देखते हैं ये मेहंदी कैसे भिंगानी है। सबसे पहले हम एक गिलास पानी ले लेंगे। एक गिलास पानी में आप एक चम्मच, अगर आप पाउडर बना के मेथी रखें तो भी ठीक, अगर पाउडर नहीं भी है, दाने हैं तो आप दाने भी एक चम्मच उसमें ऐड कर लीजिए। मेथी दाना आपके बालों को सफ़ेद होने से बचाता है, मेथी दाना आपके बालों को झड़ने से भी रोकता है, प्लस ईचिंग वगैरह की प्रॉब्लम होती है वो भी दूर होता है। चार पांच लौंग उसमें ऐड कीजिए। लौंग आपके जो भी कलर है वो लॉन्ग लास्टिंग करने के लिए लौंग काम करता है। होता ही है ना कि आप मेहंदी लगाइए, एक हफ्ते बाद मेहंदी का कलर भी डल हो जाता है, लौंग डालने से ऐसा नहीं होता है। तो आप चार से पाँच उसमें लौंग ऐड करेंगे। फिर इसमें आप करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता अगर आपके पास फ्रेश है तो फ्रेश सही है, अगर आपके पास करी पत्ता फ्रेश नहीं है तो आप स्टोर करके भी रखे होंगे तो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। चार पांच करी पत्ता उसमें ऐड करेंगे। पत्ता नेचुरल कालापन आपके बालों को देता है। प्लस आप इसमें अब एक चम्मच कॉफ़ी ऐड करेंगे। कॉफ़ी से आपका डार्क ब्राउन कलर आता है, तो एक से डेढ़ चम्मच आप उसमें कॉफ़ी ऐड करें। इससे आपके बाल सॉफ्ट होंगे और नेचुरल ब्राउन कलर आपके बालों को कॉफ़ी प्रोवाइड करता है। अब इसमें हम गुड़हल का फूल, अगर आपके पास गुड़हल का फूल है तो आप फूल को ऐड कीजिए, अगर गुड़हल का फूल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मार्केट से गुड़हल के फूल का पाउडर आता है आप उसे भी ले सकते हैं। हम उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन मंगा लीजिएगा। गुड़हल का फूल आपके बालों को काला करता है, झड़ना रोकता है और कंडीशनर का काम करता है और बालों को सॉफ्ट भी करता है। तो आप इन सबको ऐड करने के बाद इसे बॉयल कर लेंगे। बॉयल तब तक करेंगे जब तक आपका वो पानी आधा ग्लास ना हो जाए। फिर आप गरम-गरम ही इसे छान लेंगे। आप अपने बालों के अकॉर्डिंग इसमें मेहंदी ऐड करेंगे। अगर जो भी मेहंदी यूज करना चाहते हैं, पतंजलि की भी मेहंदी ले सकते हैं या जो भी मेहंदी आप यूज करते हैं आप उस मेहंदी को अपने बालों के अकॉर्डिंग ले लेंगे। अब हम उसमें डेढ़ चम्मच सिकाकाई ऐड करते हैं। उसके बाद एक चम्मच हम उसमें आंवला ऐड करेंगे। आंवला बालों को घना काला करने में काफ़ी हेल्प करता है, प्लस आपके बालों की हेयर ग्रोथ में भी आंवला बहुत ज़्यादा काम करता है। आंवला आप मेहंदी में भी भिंगा के यूज कर सकते हैं। आंवला अगर आप खाएंगे भी डेली, अगर आप अपने खाने में भी यूज कर रहे हैं तो वो भी आपके बालों को बहुत जो झड़ने की प्रॉब्लम है वो भी दूर करता है आंवला। तो अगर आप आंवला डेली अपने खाने के रूटीन में ऐड कर लेंगे तो वो आपके बालों के लिए आपको अंदर से आपके बाल काले करेंगे, प्लस झड़ना भी रुकेगा और बालों में सॉफ्टनेस भी आएगी। तो आप उसमें एक चम्मच से डेढ़ चम्मच आंवला ऐड कर लीजिए। बहुत ही फाइन सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। पेस्ट में बिल्कुल गांठें नहीं पड़नी चाहिए। आप थोड़ा सा टाइम लेके थोड़ा थोड़ा सा ही वो पानी डाल के और बहुत ही फाइन सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। फिर ओवरनाइट ढक के लोहे की कढ़ाई में जब भी आंवला भिंगाइए तो आप स्पेशली इस चीज़ का ध्यान दीजिए कि लोहे की कढ़ाई में ही आप आंवला भिंगाएंगे। देखो आप ढक के ओवरनाइट छोड़ दीजिए। सुबह आप देखेंगे तो बिल्कुल डार्क कलर आ गया है। अब आप इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे। अब आप इसमें एक चम्मच हनी ऐड करेंगे। लोगों को ये प्रॉब्लम है कि हनी से उन्हें ये लगता है कि उनके बाल सफ़ेद हो जाते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। हनी आपके बालों को ड्राई नहीं होने देता, क्योंकि मेहंदी के बाद ये होता है ना कि बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम है कि बाल बहुत ड्राई हो जाते हैं, इचिंग होता है, तो ये सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी अगर आप हनी ऐड करेंगे। एक चम्मच हनी ऐड करने से आपके बाल काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे और बालों की जो ड्राइनेस है वो भी दूर हो जाएगी। तो एक चम्मच हनी ऐड करके अच्छे से मिला लीजिए। फिर पूरे बालों में इसे अप्लाई कीजिए। बालों के छोटे-छोटे सेक्शन लेंगे। सबसे पहले आपके बाल जहाँ ज़्यादा ग्रे हुए हैं, जैसे अधिकतर होता है फ्रंट के बाल ज़्यादा ग्रे हो जाते हैं, मेरे भी फ्रंट के ही ज़्यादा ग्रे हैं, बैक या ऊपर के ज़्यादा नहीं है, बस फ्रंट के हैं। तो आप जहाँ पहले ज़्यादा ग्रे हैं उसके छोटे-छोटे बालों के सेक्शन कीजिए और ग्रे बालों पे पहले आप अप्लाई कीजिए। सर पे अप्लाई करने के बाद जो बच जा रहा है फिर आप नीचे लेंथ में अप्लाई कर लीजिए। तीन से चार घंटा आपको इसे अपने बालों में इसी तरह रहने देना है। शावर कैप आप ज़रूर लगा लेंगे, क्योंकि शावर कैप से उसका मॉइस्चर वो ब्लॉक कर देता है। अगर आपके पास शावर कैप नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल जो पॉलीथीन आपके घर में है आप उसे भी अपने बालों में रैप कर लीजिए। रैप करने के बाद तीन से चार घंटे आप इसी तरह छोड़ देंगे। फिर नॉर्मल पानी से आप अपने बालों को धुल लेंगे। शैम्पू बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि मेहंदी लगाने के बाद शैम्पू कर देंगे तो जो उसका डार्क कलर है वो आपके बालों पे नहीं आएगा। तो आप नॉर्मल पानी से इसे धुल लेंगे। फिर दो दिन बाद, जब भी एक दो दिन बाद आपको बाल धुलना है तो बालों में अच्छे से जो भी तेल आप लगाते हो उस तेल से अपने बालों की अच्छे से चंपी कर लीजिए। उसके बाद उसे ओवरनाइट छोड़ के नेक्स्ट डे शैम्पू कर लीजिए। आप एक बार मेरे कहने से इस तरह से मेहंदी बालों में अप्लाई कीजिए, बहुत ही अच्छा डार्क ब्राउन कलर आपके बालों को मिलेगा। प्लस बालों में इचिंग की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी, बाल सॉफ्ट हो जाएंगे, प्लस झड़ना भी रुकेगा। तो अगर ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, लेकिन आपके एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलती है हमें और ऐसे ऐसे वीडियो आप तक पहुंचाने के लिए। और इसे अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।